Hello students, welcome back to R Foundation. ये quadrilateral chapter का पार्ट सेकंड है, इसमें हम लोग exercise 8.1 करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The angles of quadrilaterals are in the ratio three is to five is to nine is to thirty. Find all the angles of the quadrilateral. यहाँ पे देखिए quadrilateral का सारा एंगल का रेशियो दिया हुआ है, आपको सारा एंगल बताना है। तो आपको पता है कि सारा एंगल का सम 360 डिग्री होता है। तो यहाँ पे मान लीजिए कि जो कॉमन रेशियो है वो x है, तो ये क्या हो जाएगा, three x plus five x plus nine x plus thirteen x equal to three sixty हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा, इसको ऐड कीजिएगा तो ये आ जाएगा पाँच तीन आठ नौ सत्रह और तेरह थर्टी। ये thirty x equal to three sixty आ जाएगा। तो एक्स इक्वल टू आ गया ट्वेल्व। तो कॉमन रेशियो का वैल्यू पता चल गया ट्वेल्व है, तो इसका आंसर आ जाएगा ट्वेल्व इंटू थ्री, ये फर्स्ट एंगल हो गया। सेकेंड एंगल हो जाएगा five into twelve, third angle हो जाएगा नाइन इंटू ट्वेल्व एंड ये फोर्थ एंगल हो जाएगा thirteen into twelve. Next question देखिए, if the diagonals of a parallelogram are equal then show that it is a rectangle. एक parallellogram है, इसका डायगोनल इक्वल है, ये दोनों डायगोनल इक्वल है, आपको बताना है कि ये एक rectangle है। तो देखिए rectangle हम लोग वैसे parallellogram को कहते हैं जिसका वन एंगल 90 डिग्री हो। वैसा parallellogram जिसका एक एंगल 90 डिग्री हो, ये rectangle होता है। तो ये parallellogram तो पहले से है, तो आपको बस एक एंगल को 90 डिग्री प्रूफ कर देना है। एंड ये देखिए क्वेश्चन को किस तरह से अप्रोच करना है। अगर आपको पता है कि ये एक parallellogram है तो आपको ये भी पता होगा कि ये और ये साइड आपस में पैरेलल होगा एंड ये एक ट्रांसवर्स का काम करेगा। ये ट्रांसवर्स का काम कर रहा है, इसका मतलब ये जो इंटीरियर एंगल है सेम साइड, इसका सम 180 डिग्री हो जाएगा। देखिए ये पैरेलल लाइन है, ये अगर ट्रांसवर्सल है तो angle one equal to angle two होता है, angle one plus angle three equal to one eighty होता है and angle one plus angle four equal to भी 180 डिग्री होता है and angle three angle three equal to angle four होता है ऐसे केस में। एंड ये मान लीजिए कि फाइव है तो angle one equal to angle five होता है। ये सारा चीज़ आप लोग पहले से जानते होंगे, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हो जाता है। इसी तरह यहाँ पे angle two equal to angle six हो जाएगा, angle three equal to angle seven हो जाएगा एंड ये मान लीजिए कि एट है तो ये टू और एट का सम 180 डिग्री हो जाएगा, वन और थ्री का सम 180 डिग्री हो जाएगा तो उसी तरह यहाँ पे ये एंगल और ये एंगल का सम 180 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोगों को पता चल गया कि इसका सम और इसका सम 180 डिग्री होने, होना है और एक एंगल को हमको 90 डिग्री प्रूफ करना है। देखिए 90 डिग्री इसको प्रूफ करना है, इसका मतलब है 90 डिग्री तो पहले से है ही, आपको बस बताना है कि किस तरह से 90 डिग्री है। तो ये मान लीजिए कि एंगल 1 है और ये एंगल 2 है। अब देखिए आपको पता है कि एंगल 1 प्लस एंगल 2 इक्वल टू 180 डिग्री है एंड एक एंगल 90 डिग्री इसमें होगा ही, ये आपको बताना है। मतलब अगर एंगल 1 और एंगल 2 दोनों को आप बराबर प्रूफ कर दीजिएगा तो दोनों 90 90 हो जाएगा। तो आपको प्रूफ करना है यहाँ पे कि ये दोनों एंगल बराबर है, एंगल 1 इक्वल टू एंगल 2 है, आपको ये मेन चीज़ प्रूफ करना है। तो देखिए फिर से एक डायग्राम बनाते हैं, ये एक quadrilateral हो गया, ये डायगोनल हो गया। तो आपको ये एंगल और ये एंगल इक्वल प्रूफ करना है। तो ये दोनों एंगल को इक्वल प्रूफ करने के लिए आपको कॉन्ग्रुएंसी का हेल्प लेना होगा। ऐसे सारे क्वेश्चन को हेल्प करने के लिए हम लोग सॉल्व करने के लिए कॉन्ग्रुएंसी का ही हेल्प लेते हैं। तो ये देखिए आप दो ट्रिएंगल ले लीजिए, एक ये ट्रिएंगल ले लीजिए एंड एक ये ट्रिएंगल ले लीजिए और ये दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दीजिए। जब ये ट्रिएंगल और ये ट्रिएंगल को आप कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दीजिएगा तो ये एंगल और ये एंगल आपस में बराबर हो जाएगा। तो वीडियो को पॉज करके आप ये दोनों एंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कीजिए, नहीं होगा तो मैं अभी आपको सॉल्यूशन बता रहा हूँ या मैं आपको हिंट दे दे रहा हूँ। देखिए ये एक parallellogram है, तो parallellogram में अपोजिट साइड इक्वल होता है, ठीक है। तो ये साइड इक्वल टू ये साइड हो जाएगा। ये रेड वाला ट्रायंगल और ब्लैक वाला ट्रायंगल में ये साइड और ये साइड इक्वल हो गया। डायगोनल इक्वल दिया हुआ है, मतलब ये वाला साइड और ये वाला साइड भी इक्वल है, ये दिया हुआ है कि डायगोनल इक्वल है, ठीक है, क्वेश्चन में ही। एंड ये वाला साइड कॉमन हो गया तीनों, तीनों ट्रायंगल में। ये जो था जिसमें ये पहला ट्रायंगल है तो ये वाला साइड इसके साइड हो जाएगा, क्योंकि ये इस वाला साइड ये साइड के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि ये एक parallellogram है एंड parallellogram में अपोजिट साइड इक्वल होता है। ये साइड ये साइड इक्वल पहले से ही दिया हुआ है क्वेश्चन में कि डायगोनल इक्वल है एंड ये कॉमन है, इसका मतलब ऐसे से ऐसे साइड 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 से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। एंड जैसे ही ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हुआ तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएगा, ये दोनों एंगल इक्वल हो गया। अब ये दोनों एंगल 1 और एंगल 2, एंगल 1 इक्वल टू एंगल 2 हो गया and angle 1 plus angle 2 equal to 180 degree होगा। जो यहाँ पे मैंने बात करा कि ये दोनों का सम 180 होता है, तो यहाँ से आपको एंगल 1 इक्वल टू एंगल 2 इक्वल टू 90 डिग्री ये प्रूफ हो गया। आपको यही प्रूफ करना था कि एक अगर एंगल 90 डिग्री हो जाएगा एक, एक parallellogram का, तो ये एक rectangle हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन, क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व किया जाता है।
आपको देखना होता है कि क्या इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है एंड क्वेश्चन में जो पूछ रहा है उस बात को कंफर्म करने के लिए हमको कौन सा पॉइंट शो करना होगा। तो यहाँ पे हम लोगों को दिया हुआ था कि एक parallellogram है, ये quadrilateral एक parallellogram है एंड और दिया हुआ था कि इसका डायगोनल इक्वल है। अब नेक्स्ट पूछ रहा था कि ये rectangle कैसे है, तो आप लोगों को पता था, हम लोगों को पता है कि एक रिक-, एक वैसा parallellogram जिसका एक एंगल 90 डिग्री होता है वो एक rectangle हो जाता है। एंड इस तरह से हम लोगों ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। So that if the diagonals of a quadrilateral bisect each other at right angles then it is a rhombus. देखिए क्वेश्चन में क्या इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। एक quadrilateral है, सपोज कीजिए ए बी सी डी एक quadrilateral है जिसमें डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है राइट एंगल पे। यहाँ पे एक और डायगोनल ड्रॉ कीजिए, एक डायगोनल ये हो गया एंड ये एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट कर रहा है। ओके, बाइसेक्ट कर रहा है मतलब ये इक्वल टू ये हो जाएगा एंड ये इक्वल टू ये हो जाएगा। अब आपको बताना है कि यह एक rhombus है, तो rhombus प्रूफ करने के लिए आपको पहले बताना होगा कि ये एक parallellogram है। वैसा parallellogram जिसका सारा साइड इक्वल होता है वैसे parallellogram को हम लोग rhombus कहते हैं। तो आपको दो चीज़ प्रूफ करना है, पहला तो कि ये एक parallellogram है, दूसरा कि इसका ऑल साइड इक्वल है, तो ये एक rhombus हो जाएगा। तो देखिए इसको कैसे प्रूफ करेंगे। यहाँ पे भी हम लोग कॉन्ग्रुएंसी का ही हेल्प, का ही हेल्प लेंगे। देखिए यहाँ पे ऑल साइड इक्वल प्रूफ करना है, मतलब A B equal to A D proof करना है, equal to D C proof करना है, equal to C B proof करना है। ओके, अगर चारों साइड इक्वल आप प्रूफ कर दीजिएगा तो इससे दोनों बात प्रूफ हो जाएगा। पहला तो ये कि अगर कोई quadrilateral है जिसका अपोजिट साइड इक्वल है, pair of opposite side equal है, तो ये एक parallellogram होगा। तो अगर इसमें चारों साइड को ही आप इक्वल प्रूफ कर दीजिएगा तो ये parallellogram तो हो ही जाएगा एंड rhombus भी हो जाएगा, क्योंकि चारों साइड एक ऐसा parallellogram है ये जिसका चारों साइड इक्वल है। तो इस तरह से ये दोनों चीज़ प्रूफ हो जाएगा और फिर ये rhombus प्रूफ हो जाएगा। तो आपको इसमें सिर्फ एक ही काम करना है कि सारे साइड को इक्वल प्रूफ करना है। तो देखिए इसको इक्वल प्रूफ करने के लिए हम लोग दो ट्रायंगल ले लेंगे। ये मान लीजिए कि फर्स्ट ट्रायंगल है एंड ये सेकंड ट्रायंगल ले लेंगे, ये सेकंड ट्रायंगल हो गया।
सॉरी ये ऐसे नहीं लेंगे, इसको प्रूफ करने के लिए हम लोग ये डायगोनल है, दो ट्रिएंगल लेंगे। पहला ये ट्रिएंगल लेंगे, ये मान लीजिए कि ओ है, तो फर्स्ट लेंगे triangle A O B and second लेंगे ट्रिएंगल ये ए ओ डी या डी ओ ए, ये दो ट्रिएंगल ले लेंगे। ये फर्स्ट ट्रिएंगल हो गया एंड ये सेकेंड ट्रिएंगल हो गया। अब इसमें ये दोनों 90 डिग्री है क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करता है, ठीक है। तो ये एंगल ये एंगल बराबर हो गया 90 90 डिग्री एंड ये इसके बराबर हो जाएगा क्योंकि क्वेश्चन में ये भी दिया हुआ है कि बाइसेक्ट किया है। देखिए बाइसेक्ट किया है ईच अदर को, मतलब ये इसके बराबर होगा, ये दोनों एंगल 90 डिग्री होगा ही क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन भी क्वेश्चन में ही दिया हुआ है कि राइट एंगल पे बाइसेक्ट किया है, प्लस ये वाला जो साइड है ये दोनों में कॉमन है, ये साइड दोनों में कॉमन है, तो side angle side, side angle side, इससे ये ट्रिएंगल एंड ये ट्रिएंगल दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गया। एंड देखिए जब ये ट्रिएंगल और ये ट्रिएंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया, इसका मतलब कि ये साइड भी इक्वल हो जाएगा by corresponding part of congruent triangle से, सीपीसीटी से ये साइड और ये साइड इक्वल हो जाएगा, A B equal to A D हो जाएगा। सिमिलरली आप इस ट्रिएंगल में एंड इस ट्रिएंगल में भी इसी तरह से कॉन्ग्रुएंट करके ये दोनों साइड को इक्वल प्रूफ कर सकते हैं कि ये कॉमन साइड हो गया और ये दोनों एंगल 90 डिग्री है दोनों में, तो साइड एंगल और ये वाला साइड इक्वल हो जाएगा क्योंकि बाइसेक्ट किया है, तो साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्रिएंगल, ये दोनों ट्रिएंगल भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा और फिर उस तरह से ये वाला साइड इसके इक्वल हो जाएगा। उसी तरह से फिर आप ये दोनों ट्रिएंगल में ले लीजिएगा, ये पहला ट्रिएंगल और ये दूसरा ट्रिएंगल, ये दोनों में ये साइड कॉमन हो जाएगा, ये दोनों 90 डिग्री हो जाएगा एंड ये वाला बाइसेक्ट किया है तो ये वाला साइड इक्वल हो जाएगा, तो ये भी साइड एंगल साइड से इक्वल हो जाएगा। इस तरह ये साइड इस साइड के बराबर हो जाएगा। उसी तरह आप ये दोनों ट्रिएंगल में अगर ले लीजिएगा तो ये 90 डिग्री हो जाएगा, ये साइड इक्वल हो जाएगा क्योंकि बाइसेक्ट किया है एंड ये कॉमन हो जाएगा, तो ये भी साइड एंगल साइड से इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब ये हो जाएगा कि ए बी बराबर बी सी हो गया एंड बी सी बराबर सी डी हो गया एंड सी डी बराबर डी ए हो गया। तो ये एक ऐसा quadrilateral हो गया जिसका चारों साइड इक्वल है एंड चारों साइड इक्वल होने की वजह से एक parallellogram हो ही गया एंड एक ऐसा parallellogram जिसका चारों साइड इक्वल है, इससे ये rhombus भी हो गया। तो ये थर्ड क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। आपको ध्यान देना है कि क्वेश्चन को किस तरह से हम अप्रोच कर रहे हैं। क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है एंड जो चीज़ पूछ रहा है उसको उस इन्फॉर्मेशन से कैसे निकाला जा सकता है, इतना बात पे आपको ध्यान देना है।
ये जब आप एनसीईआरटी का सारा क्वेश्चन अच्छे से तीन बार चार बार सॉल्व कर लीजिएगा ना सारे चैप्टर का, तो ये जो स्किल है आपके अंदर डेवलप हो जाएगा। इसीलिए हर चैप्टर को कम से कम तीन चार बार सॉल्व कीजिए। एनसीईआरटी में जितना क्वेश्चन दिया हुआ है बहुत इंपॉर्टेंट है सारा क्वेश्चन। अगर आप सबको अच्छे से समझ लीजिएगा तो आप वो टेक्निक जान जाइएगा कि किस तरह से किसी भी क्वेश्चन को अप्रोच किया जाता है। लेकिन हाँ, यह ज़रूरी है कि आप सारे क्वेश्चन को अच्छे से समझे हों कॉन्सेप्ट वाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, so that the diagonals of a square are equal and bisect each other at right angles. ये एक square दिया हुआ है क्वेश्चन में पहले से, आपको बताना है कि इसका डायगोनल इक्वल होता है एंड एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करता है। आपको बताना है कि इसका डायगोनल इक्वल है एंड एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है 90 डिग्री पे, और ये square एक दिया हुआ है। तो square दिया हुआ है, इसका मतलब क्या है, आपके पास क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है? आपके पास यह इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि इसका ऑल साइड इक्वल है, ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। एंड ये एक parallellogram है, ये इन्फॉर्मेशन भी आपको दिया हुआ है। तो इसके ये डायगोनल इसको और इसको इक्वल प्रूफ करना है, तो इसके लिए आपको भी, इसके लिए भी आपको कॉन्ग्रुएंसी का हेल्प लेना होगा। तो आपको देखना होगा कि ये दोनों को किस तरह से इक्वल प्रूफ कर सकते हैं। तो इक्वल प्रूफ करने के लिए हम लोग दो ट्रिएंगल लेंगे, ये पहला ट्रिएंगल हो गया एंड ये दूसरा ट्रिएंगल हो गया। अगर ये दोनों ट्रिएंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा तो ये साइड ये साइड के बराबर हो जाएगा। ओके, अगर ये दोनों ट्रिएंगल को आपने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया तो इससे ये जो A B and C D जो डायगोनल है, A B equal to C D proof हो जाएगा, ये डायगोनल इक्वल प्रूफ हो जाएगा। तो आप इस ट्रिएंगल को और इस ट्रिएंगल को किस तरह से कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे ये देखना है। तो देखिए ये जो ट्रिएंगल है एंड ये जो ट्रिएंगल है, इसमें ये साइड और ये साइड बराबर होगा क्योंकि यह एक square है एंड square में सारा साइड इक्वल होता है। तो ये साइड और ये साइड इक्वल हो गया। आपको एक और बात पता है कि square का ऑल ऑल एंगल 90 डिग्री होता है, ये बात आपको पता है कि एक square में सारा साइड इक्वल होता है एंड सारा एंगल 90 डिग्री होता है। तो ये देखिए ये एंगल और ये एंगल 90 डिग्री है, तो ये ट्रिएंगल में और ये ट्रिएंगल में एक एंगल भी 90 डिग्री हो गया, दोनों में एक एक एंगल भी 90 डिग्री हो गया, एक साइड इक्वल हो गया, एक एंगल इक्वल हो गया, और ये वाला साइड कॉमन है ही दोनों ट्रिएंगल में।
ये साइड तो दोनों ट्रायंगल में कॉमन ही है ना, तो ये और साइड कॉमन हो गया, मतलब साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। ये साइड इस साइड के इक्वल है, ये वाला एंगल ये एंगल के इक्वल है एंड ये वाला साइड कॉमन है। ये देखिए अगर ये दोनों ट्रायंगल को आप सेपरेट ड्रॉ कीजिएगा तो इस तरह से ये ट्रायंगल बनेगा। ये पहला ट्रायंगल और ये दूसरा ट्रायंगल हो गया। ये वाला देखिए, ये पहला ट्रायंगल और ये दूसरा ट्रायंगल, इसको दोनों को मैंने अलग-अलग ड्रॉ कर दिया। तो ये साइड ये साइड के इक्वल है क्योंकि ये स्क्वायर का साइड है, ये एंगल और ये एंगल 90 डिग्री है क्योंकि ये स्क्वायर का एंगल है और ये वाला साइड दोनों में कॉमन है, तो साइड एंगल साइड से कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गया। इसका मतलब कि ये वाला साइड और ये वाला साइड आपस में इक्वल होगा, तो ये दोनों क्या है, डायगोनल है ना, ये और ये डायगोनल है, तो हमने प्रूफ कर दिया कि डायगोनल इक्वल होता है, डायगोनल इक्वल होता है। अब नेक्स्ट पार्ट प्रूफ करना है कि ये एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करता है। एक बात हमने प्रूफ कर दिया, अब दूसरा आपको बताना है कि ये स्क्वायर में डायगोनल एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट किया है। तो एक्चुअली इसमें ना दो चीज़ प्रूफ करना है, पहला तो कि डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है एंड दूसरा 90 डिग्री पे बाइसेक्ट कर रहा है। तो पहले हम लोग प्रूफ करते हैं कि ये एक दूसरे को किस तरह से बाइसेक्ट कर रहा है। तो इसका नाम दे दीजिए ए बी सी डी, ये एक स्क्वायर हो गया। ये मान लीजिए कि ओ है जहाँ पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट किया है दोनों डायगोनल। अब आप देखिए ट्रायंगल ए ओ बी में एंड दूसरा ट्रायंगल देखिए, ये ए ओ बी हो गया, दूसरा सी ओ डी में, सी ओ डी, ये एंगल ये एंगल इक्वल होगा, vertically opposite angle, vertically opposite angle, ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएगा एंड ये एंगल ये एंगल के इक्वल होगा क्योंकि ये और ये एक पैरेलल लाइन है और ये एक ट्रांसवर्स का काम करेगा, तो ये इंटीरियर एंगल से ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएगा। सॉरी ये वाला नहीं, ये वाला इक्वल हो जाएगा, angle one and angle two, angle one equal to angle two हो जाएगा, ये एंगल वन है और ये एंगल टू है, ये इंटीरियर एंगल हो जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों इक्वल हो गया, तो दो एंगल इक्वल हो गया, पहला ये एंगल इक्वल हो गया इसके और दूसरा ये इसके, इसके इक्वल हो गया। एंड थर्ड देखिए A B equal to C D हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर में सारा साइड इक्वल होता है, तो यहाँ पे एंगल एंगल एंड साइड से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा एंगल साइड एंगल से। ठीक है, अब अगर ये दोनों एंगल साइड एंगल से कॉन्ग्रुएंट हो गया, इसका मतलब कि ये जो ए ओ है ये सी ओ के बराबर हो जाएगा, ए ओ सी ओ के बराबर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये ए ओ सी ओ के बराबर हो जाएगा, मतलब ये डायगोनल जो है बाइसेक्ट हो रखा है मतलब। एंड ये सेकंड देखिए, ये ओ डी ओ बी, ये जो ओ बी है वो ओ डी के बराबर हो जाएगा, O B equal to O D हो जाएगा, मतलब दोनों डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रखा है। तो ये प्रूफ हो गया कि एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रखा है। थर्ड प्रूफ करना है कि ये जो बाइसेक्ट किया है ये 90 डिग्री पे बाइसेक्ट किया है, मतलब ये जो एंगल है ये 90 डिग्री है। ये नेक्स्ट हम लोगों को प्रूफ करना है। तो देखिए इसको किस तरह से प्रूफ करेंगे। ये स्क्वायर है, थोड़ा और बड़ा बनाते हैं इसको, थोड़ा और बड़ा बनाते हैं। ये मान लीजिए कि एक स्क्वायर है, ये इसका डायगोनल है जो कि एक दूसरे को बाइसेक्ट किया है, हमने अभी देखा ये एक दूसरे को बाइसेक्ट किया है। इसका नाम दे देते हैं A B C D and ये ओ हो गया। हम लोगों को बताना है कि ये 90 डिग्री पे एक दूसरे को बाइसेक्ट किया है, ये सारा एंगल 90 डिग्री है। तो इसके लिए हम लोग कॉन्ग्रुएंसी का ही हेल्प लेंगे। तो ये मान ये दो एंगल ले लेते हैं, A O D and C O D, C O D, ये दो ट्रायंगल हमने ले लिया। अब ये दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करके ये दोनों एंगल को अगर इक्वल कर देंगे तो ये 90 90 हो जाएगा। ये देखिए, अगर ये एक लीनियर एंगल बनाया ना तो इसका सम 180 डिग्री होगा, ठीक है। अगर हम ये दोनों एंगल को बराबर प्रूफ कर देंगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि एंगल 1 एंड एंगल 2 बराबर है, एंगल 1 इक्वल टू एंगल 2 है and angle 1 plus angle 2 equal to 180 degree है, तो एंगल 1 एंड एंगल 2 इक्वल टू 90 डिग्री हो जाएगा। तो हमको ये दोनों एंगल को प्रूफ करना है, तो ये दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देंगे। तो ये देखिए किस तरह से कॉन्ग्रुएंट होगा। ये साइड ये साइड बराबर है क्योंकि हमने अभी पढ़ा कि ये बाइसेक्ट किया है एक दूसरे को, यहाँ पे देखिए बाइसेक्ट किया है, तो ये साइड इस साइड के बराबर हो जाएगा, ये कॉमन साइड हो गया, और ये साइड ये साइड आपस में बराबर होगा क्योंकि स्क्वायर का सारा साइड बराबर होता है। ये देखिए ये साइड इसके बराबर हो जाएगा क्योंकि बाइसेक्ट किया है, ये कॉमन साइड हो जाएगा एंड ये साइड और ये साइड बराबर हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर का साइड सारा इक्वल होता है। तो ये एस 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 से कॉन्ग्रुएंट हो गया, इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल बराबर हो गया, एंगल 1 और एंगल 2 बराबर हो गया, angle 1 equal to angle 2 हो गया एंड लीनियर एंगल से angle 1 plus angle 2 equal to 180, linear angle है ये।
ठीक है, तो ये दोनों को सॉल्व कीजिएगा तो एंगल वन बराबर angle two equal to ninety degree हो गया। इसका मतलब ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल 90 डिग्री है, ये सारा भी इसी तरह से 90 डिग्री हो गया। तो ये bisect each other at right angle, ये भी प्रूफ हो गया। तो इस क्वेश्चन में तीन पार्ट प्रूफ करना था, तीनों पार्ट हमने प्रूफ कर दिया। पहला, सारे साइड को इक्वल प्रूफ किया। दूसरा, डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट किया है, ये प्रूफ किया। तीसरा, ये डायगोनल एक दूसरे को राइट एंगल पे प्रूफ, राइट एंगल पे बाइसेक्ट किया है, ये भी प्रूफ कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, show that if the diagonals of quadrilateral are equal and bisect each other at right angle then it is a square. ये इसी क्वेश्चन का रिवर्स पूछ दिया है। ये डायगोनल इक्वल दिया हुआ है ए बी सी डी, इसमें आपको दिया हुआ है कि A C equal to B D है एंड एक दूसरे को 90 डिग्री पे ये कट किया है, ये भी दिया हुआ है। तो आपको प्रूफ करना है कि ये एक स्क्वायर है। तो स्क्वायर प्रूफ करने के लिए आपको सारा साइड को इक्वल प्रूफ करना है। अगर आपने सारा साइड को इक्वल प्रूफ कर दिया तो ये एक parallellogram हो जाएगा जिसमें opposite side, opposite pair of side equal होता है एंड ऑल साइड अगर इस parallellogram का आप इक्वल कर दीजिएगा तो ये एक स्क्वायर हो जाएगा। तो इसको आप खुद से अटैम्प्ट कीजिए, इतना सारा इन्फॉर्मेशन आपको दिया हुआ है एंड इसी क्वेश्चन को अभी मैंने यहाँ पे सॉल्व किया है, इसके रिवर्स क्वेश्चन को, तो ये आपसे सॉल्व हो जाएगा। थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ मैं, ये देखिए ये कॉमन साइड, ये दोनों ट्रायंगल अगर आप लीजिएगा तो ये कॉमन साइड हो जाएगा एंड यहाँ पे दिया हुआ है कि बाइसेक्ट कर रखा है तो ये इसके बराबर हो जाएगा और ये 90 डिग्री ऑलरेडी दिया हुआ है कि 90 डिग्री पे बाइसेक्ट किया है तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गया, जिसके वजह से ये साइड और ये साइड इक्वल हो जाएगा। उसी तरह आप ये दोनों ट्रायंगल में ले सकते हैं, ये दोनों ट्रायंगल में कीजिएगा तो ये कॉमन साइड हो जाएगा, ये बाइसेक्ट किया है तो इक्वल हो जाएगा और ये 90 डिग्री दोनों में दिया हुआ है तो इस तरह से ये भी, ये दोनों भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा तो इसके बराबर ये हो जाएगा। इसी तरह से आप सारे साइड को इक्वल प्रूफ कर दीजिएगा तो एक स्क्वायर प्रूफ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, diagonal AC of a parallelogram A B C D, A B C D एक parallellogram है। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए बी सी डी एक parallellogram है, ये parallellogram दिया हुआ है, इसका मतलब ये साइड इस साइड के इक्वल होगा और पैरेलल होगा एंड ये साइड इस साइड के इक्वल होगा एंड पैरेलल होगा। इतना इन्फॉर्मेशन आपको दिया हुआ है। ये दिखा रहा है कि ये जो ए सी डायगोनल है इस एंगल को बाइसेक्ट किया है, तो आपको प्रूफ करना है कि ये डायगोनल इस एंगल को भी बाइसेक्ट करेगा, ये डायगोनल सी एंगल को भी बाइसेक्ट करेगा। इसका मतलब आपको बताना है कि ये एंगल और ये एंगल बराबर है, ये आपको बताना है। तो इसको आप इजीली बता सकते हैं, ये दोनों पैरेलल है, मान लीजिए कि ये एक्स है और ये एक्स है, बाइसेक्ट किया है ना, टोटल मान लीजिए कि angle A equal to two X है, तो एंगल ये एक्स हो जाएगा और ये भी एक्स हो जाएगा क्योंकि ये बाइसेक्ट करा है। अब देखिए ये एक पैरेलल लाइन है और ये एक ट्रांसवर्स लाइन है, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएगा।
पैरेलल लाइन, ट्रांसवर्स लाइन, ये एंगल ये एंगल इक्वल होता है, मैंने बताया था थोड़ा देर पहले ही। तो ये एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगा, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होता है, ये एक्स है तो ये एक्स हो जाएगा। सिमिलरली अगर आप इधर से देखिएगा तो ये एक पैरेलल लाइन है और ये आपस में पैरेलल लाइन है और ये एक ट्रांसवर्स है, तो यहाँ पे भी ये एंगल और ये एंगल बराबर हो जाएगा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ही। तो अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगा। अब देखिए क्या हुआ, ये एक्स है, ये एक्स है, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, मतलब ये भी टू एक्स हो गया और ये एक्स और ये एक्स, इसका मतलब ये जो डायगोनल है, ए सी जो डायगोनल है वो बाइसेक्ट कर दिया है एंगल सी को। यही प्रूफ करना था, it bisect angle C also. Next proof करना है कि A B C D is a rhombus, A B C D एक rhombus है। देखिए rhombus प्रूफ करना है तो आपको ऑल साइड को इक्वल प्रूफ करना होगा। अगर square प्रूफ करना होता तो आपको ऑल साइड इक्वल प्रूफ करना होता, साथ में एक एंगल को भी 90 डिग्री प्रूफ करना होता, बट यहाँ पे rhombus ही प्रूफ करना है, इसीलिए आपको बस सारे साइड को इक्वल प्रूफ कर देना है। तो यहाँ पे दो ट्रायंगल ले लीजिए, A D C A C D triangle लीजिए and A C A B sorry A C B लीजिए। देखिए triangle A C D and triangle A C B लीजिए। इसमें देखिए ये एंगल ये एंगल के इक्वल हो जाएगा। अभी हमने बात किया था ये दोनों एक्स है एंड ये भी एक्स है, तो ये जो एंगल डी ए सी है, ये जो डी ए सी एंगल है वो बी ए सी के बराबर हो जाएगा, बी ए सी के बराबर हो जाएगा। तो ये एंगल बराबर हो गया और ये साइड कॉमन हो गया एंड ये एंगल भी बराबर हो गया। ये एंगल बराबर है, ये साइड बराबर कॉमन है और ये एंगल बराबर है, तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गया। मतलब जब आप इसको इस तरह से फोल्ड करके इस पे रखिएगा तो ये बिल्कुल सुपर इम्पोज कर जाएगा एंड सुपर इम्पोज करेगा तो ये वाला साइड इसके बराबर हो जाएगा एंड ये वाला साइड इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, ये साइड इसके बराबर हो जाएगा, ये साइड इसके बराबर हो जाएगा और ये साइड और ये साइड इक्वल दिया हुआ है एंड ये साइड एंड ये साइड भी इक्वल दिया हुआ है, तो सारा साइड आपस में इक्वल हो जाएगा। ये मान लीजिए कि साइड वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, तो टू इक्वल टू फोर दिया हुआ है, वन इक्वल टू थ्री दिया हुआ है एंड आपने प्रूफ कर दिया कि फोर इक्वल टू थ्री है एंड ये टू इक्वल टू वन है, ये भी आपने प्रूफ कर दिया टू इक्वल टू वन है, तो one equal to two equal to four equal to three, मतलब आपस में सब बराबर हो गया, तो ये एक rhombus हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए बी सी डी एक rhombus है, सो दैट डायगोनल, ये एक A B C D rhombus हो गया। आपको शो करना है कि डायगोनल ए सी जो है एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है as well as angle C को भी बाइसेक्ट कर रहा है and diagonal bisect angle B as well as D and ये जो नेक्स्ट डायगोनल है बी डी, ये इस एंगल को भी बाइसेक्ट कर रहा है एंड इस एंगल को भी बाइसेक्ट करना है। तो यही क्वेश्चन का रिवर्स है यहाँ पे। तो इसको देखिए, आपको पता है कि parallellogram का डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करता है, तो ये दोनों एंगल को अगर आपको इक्वल प्रूफ करना है तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, ये एक ट्रायंगल ले लीजिए और ये एक दूसरा ट्रायंगल ले लीजिए। अब ये दोनों ट्रायंगल में देखिए ये इसके इक्वल हो जाएगा क्योंकि parallellogram का डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करता है, ये कॉमन साइड हो गया एंड ये साइड ये साइड दोनों बराबर होगा क्योंकि rhombus क्वेश्चन में दिया हुआ है ए बी सी डी एक rhombus है एंड rhombus का चारों साइड इक्वल होता है, तो ये साइड ये साइड बराबर है, ये साइड ये साइड बराबर है, ये कॉमन है, मतलब साइड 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 से कॉन्ग्रुएंट हो गया। और जब ये कॉन्ग्रुएंट हो गया तो ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा, ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा एंड ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा। एंड जब ये दोनों एंगल इक्वल हो गया इसका मतलब ये जो डायगोनल है इस एंगल को बाइसेक्ट कर रखा है। इसी तरह आप इस एंगल को भी दिखा सकते हैं कि किस तरह से बाइसेक्ट हुआ, इसको भी आप दिखा दीजिए एंड सिमिलरली इस दोनों एंगल को भी बाइसेक्ट करके दिखा सकते हैं और इसको भी, भी आप इसको भी आप प्रूफ कर सकते हैं कि ये भी बाइसेक्टेड है। सब एक ही कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, सब में आपको बस कॉन्ग्रुएंट करना है, आपको ध्यान देना है कि किसको कॉन्ग्रुएंट आप कीजिएगा क्वेश्चन में, जिस तरह से क्वेश्चन में जो डिमांड रहेगा उस डिमांड को ध्यान में रखते हुए आप दो एंगल चूज कीजिए, दो ट्रायंगल चूज कीजिएगा एंड दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दीजिएगा। जैसे इसको और इसको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना था मुझे, इसको इसको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना, इसको और इसको इक्वल प्रूफ करना था, तो मैंने ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया। तो यही करना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है A B C D is a rectangle, A B C D एक rectangle है in which diagonal A C, ये जो डायगोनल है बाइसेक्ट किया है angle A as well as C, इसको बाइसेक्ट किया है, ठीक है। आपको बताना है कि ए बी सी डी एक square है, ये एक square है and diagonal B D bisect, diagonal B D जो है बाइसेक्ट कर रहा है बी और डी को, ये पहले से बता रखा है कि बाइसेक्ट किया हुआ है एंड आपको प्रूफ करना है कि ये दोनों भी बाइसेक्टेड है, प्लस साथ में आपको ये सारा साइड भी इक्वल प्रूफ करना है, तभी ये एक डायगोनल होगा, सॉरी square होगा। ये देखिए ये बिल्कुल आसान है, इसमें ये एक rectangle पहले से दिया हुआ है, rectangle दिया हुआ है, इसका मतलब angle A equal to angle B होगा, इक्वल टू एंगल सी होगा, इक्वल टू एंगल डी होगा, सब इक्वल टू 90 डिग्री होगा, सारा एंगल 90 डिग्री होता है। एंड यहाँ पे दिया हुआ है कि एंगल ए और एंगल सी दोनों बाइसेक्टेड है, एंगल सी बाइसेक्टेड है, एंगल ए भी बाइसेक्टेड है, मतलब अगर ये पूरा 90 डिग्री है और ये अगर इसको दो भाग में बांटा है तो ये 45 डिग्री हो जाएगा, ये भी 45 डिग्री हो जाएगा। उसी तरह ये एंगल भी 45 डिग्री हो जाएगा एंड ये एंगल भी 45 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि ये भी टोटल 90 डिग्री है और ये इसको बाइसेक्ट किया है, ठीक है। तो ये 45 हो गया, ये भी 45 हो गया। तो अभी ट्रायंगल में देखिए, ए डी सी ट्रायंगल में देखिए, ये ए डी सी ट्रायंगल में देखिए ये दोनों एंगल इक्वल है, तो आपको पता है ये आइसोस्केलस ट्रायंगल हो गया। आइसोस्केलस ट्रायंगल क्या होता है, जिसका दो साइड इक्वल होता है उसका ये दोनों एंगल भी इक्वल होता है। एंड अगर ये दोनों एंगल इक्वल होता है तो ये भी कह सकते हैं कि ये दोनों साइड इक्वल होता है। तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल है इस ट्रायंगल में, इसका मतलब कि A D equal to C D हो जाएगा, ये दोनों साइड बराबर हो जाएगा। क्यों ये, क्योंकि ये एक आइसोस्केलस ट्रायंगल का फॉर्मेशन कर रहा है जिसमें ये दोनों एंगल इक्वल है, तो इसके अपोजिट वाला साइड भी दोनों इक्वल हो जाएगा, तो A D equal to C D हो गया। इसी तरह से आप इसमें प्रूफ कर सकते हैं। नहीं, एक्चुअली इसमें कुछ प्रूफ करने का आप ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर आपने ये देखिए, अगर ये एक ट्रायंगल है, rectangle है A B C D, and आपने इसमें ये दोनों साइड को इक्वल प्रूफ कर दिया, एंड rectangle में ये अपोजिट साइड इक्वल होता ही है, मतलब अगर साइड वन और साइड टू पहले से इक्वल है, side one equal to side two है, एंड आपने side two equal to side three proof कर दिया, तो और side three equal to side four पहले से ही है, क्योंकि एक rectangle है तो rectangle का अपोजिट साइड इक्वल होता है, तो ऑल साइड इक्वल हो गया, ठीक है। तो यह एक ऐसा rectangle है जिसमें सारा साइड इक्वल है और ये 90 डिग्री तो होगा ही, क्योंकि rectangle में एक एंगल 90 डिग्री होता ही है। तो ये rectangle का सारा साइड इक्वल हो गया, तो ये एक square हो गया। अब आपको बताना है कि ये जो डायगोनल बी डी है ये भी एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है, तो ये क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा नहीं, ये आप खुद से कर लीजिए, क्योंकि सारा क्वेश्चन इसी पे बेस्ड, अभी तक हमने जो भी सॉल्व किया है इसी पे बेस्ड है। ये एक square हो गया जिसमें सारा साइड इक्वल है। आपको बस बताना है कि ये जो डायगोनल है ए बी सी डी, ये जो डी बी डायगोनल है ये इसको बाइसेक्ट किया है एंड इसको भी बाइसेक्ट किया है, ये आपको बताना है। तो ये साइड ये साइड इक्वल है, ये साइड ये साइड इक्वल है, ये दोनों एंगल 90 डिग्री है, तो ये आप इजीली प्रूफ कर सकते हैं। साइड एंगल साइड से ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ये साइड इसके बराबर, ये साइड इसके बराबर, ये एंगल इसके बराबर हो गया, तो ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा, ये एंगल इसके बराबर हो गया, मतलब ये एंगल बाइसेक्टेड है और ये एंगल भी बाइसेक्टेड है, सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in parallelogram A B C D, A B C D एक parallellogram है जिसमें P and Q are taken on diagonal B D. B D एक डायगोनल है जिसपे पी एंड क्यू दो पॉइंट लिया हुआ है, such that D P equal to B Q ये इक्वल है। आपको बताना है फर्स्ट में कि ए पी डी ट्रायंगल ए पी डी, ये जो ए पी डी ट्रायंगल है ये कॉन्ग्रुएंट है एंगल सी क्यू बी के, सी क्यू बी के कॉन्ग्रुएंट है। ये दोनों ट्रायंगल को आपको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। तो देखिए ए बी सी डी एक parallellogram है, तो ये साइड ये साइड के बराबर हो जाएगा, मतलब ये जो बी सी है, ये जो बी सी साइड है डी ए के बराबर हो जाएगा, ठीक है, ये साइड हो गया। प्लस ये जो एंगल है, ये जो एंगल है और ये जो एंगल है दोनों इक्वल होगा, क्योंकि ये एक पैरेलल लाइन है और ये एक ट्रांसवर्सल है, तो ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो जाएगा। ये एंगल और ये एंगल है, फिगर को अच्छे से देखिए, ये वाला ये लाइन है और ये वाला लाइन ये है, और ये जो ट्रांसवर्स है ये ट्रांसवर्स है, तो ये वाला एंगल मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये एंगल दोनों बराबर हो जाएगा, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो जाएगा, तो ये एंगल भी बराबर हो गया। एंड ये साइड ये साइड बराबर दिया हुआ है पहले से, मतलब साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। देखिए डी ए यहाँ पे डी ए बराबर हो जाएगा बी सी के, बी सी के बराबर हो जाएगा। ये जो एंगल बी है, ये जो एंगल बी है एंगल डी के बराबर हो जाएगा, alternate interior angle. And D P, ये जो डी पी है ये बी क्यू के बराबर हो जाएगा, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो ये कॉन्ग्रुएंट हो गया। नेक्स्ट प्रूफ करना है A P equal to C Q, तो ये तो इसी से हो जाएगा, ये दोनों ट्रायंगल को जो अभी हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया इसी से हो जाएगा। अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है तो ये इसके बराबर होगा, ये इसके बराबर दिया हुआ ही है, ये इसके बराबर होगा ही क्योंकि parallellogram. यहाँ देखिए A P equal to C Q यहाँ से प्रूफ हो गया। नेक्स्ट है angle A Q B, triangle A Q B congruent है सी पी डी के, सी पी डी के कॉन्ग्रुएंट है, तो ये भी सेम रूल से हो जाएगा। यहाँ देखिए ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर हो जाएगा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ये एक ट्रांसवर्सल लाइन है और ये दो पैरेलल लाइन है जिसमें ये ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर हो जाएगा। ये साइड ये साइड बराबर हो जाएगा क्योंकि ये एक अपोजिट पेयर है parallellogram का। एंड ये वाला साइड और ये वाला साइड ऑलरेडी क्वेश्चन में इक्वल दिया हुआ है, तो ये भी साइड एंगल साइड से जैसे ये फर्स्ट हुआ था उसी तरह से ये भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। एंड इसमें नेक्स्ट पार्ट है A Q equal to C P, ये ए क्यू को आपको सी पी के बराबर प्रूफ करना है, तो ये भी हो जाएगा। यहीं से ये Q equal to C P हो गया। ये जो ट्रायंगल को हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया तो ये दोनों इसमें आपस में बराबर हो जाएगा ना, तो ये भी हो गया। नेक्स्ट आपको बताना है कि A P C Q is a parallelogram, A P C Q is a parallelogram, तो ये, ये दोनों से हो जाएगा parallellogram, अपोजिट पेयर इक्वल है, A P equal to C Q है, A P equal to C Q है and A Q equal to C P है, A Q equal to C P है। तो एक ऐसा quadrilateral जिसमें opposite pair of side equal है, एक ऐसा parallellogram जिसमें opposite pair of side, opposite pair of side equal है, तो ये एक parallellogram हो जाएगा। वही यहाँ पे प्रूफ करना है, ये क्वेश्चन भी हो गया। नेक्स्ट है A B C D is a parallelogram and A B C D एक parallellogram है and A P and C Q are perpendicular from vertex A, A से ये परपेंडिकुलर डाला गया है एंड सी से ये परपेंडिकुलर डाला गया है डायगोनल पे। अब बताना है आपको कि A P B, A P B जो ट्रायंगल है ये सी क्यू डी के कॉन्ग्रुएंट है। तो देखिए इसको हम लोग एंगल एंगल साइड से कॉन्ग्रुएंट कर देंगे। ये देखिए ये जो एंगल है और ये जो एंगल है आपस में बराबर होगा क्योंकि ये भी पैरेलल लाइन है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा। उसी तरह से ये एंगल और ये एंगल बराबर हो जाएगा सिमिलरली, ठीक है। तो एक एंगल इक्वल हमने प्रूफ कर दिया। दूसरा देखिए ये 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है। इस ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री है एंड इस ट्रायंगल में भी एक एंगल 90 डिग्री है, तो ये दूसरा एंगल भी बराबर हो गया। एंड तीसरा ये साइड देखिए C D equal to A B हो जाएगा क्योंकि ये एक parallellogram है एंड parallellogram में अपोजिट साइड इक्वल होता है, तो ये साइड इसके इक्वल हो गया, मतलब एंगल एंगल साइड से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। अब आपको प्रूफ करना है next A P equal to C Q, A P equal to C Q, तो ये सी पी सी टी से हो जाएगा, यहीं पे हो जाएगा A P equal to C Q C P C T से, corresponding part of congruent triangle. तो ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। देखिए अगर ये क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आ रहा है ना एक बार से, तो इसका मतलब ये है कि आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है। तो प्रीवियस वीडियो को अच्छे से दोबारा देखिए एंड उसके बाद फिर ये सारा क्वेश्चन अटैम्प्ट कीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है triangle A B C, A B C triangle and triangle D E F, D E F, A B C and D E F में A B equal to D E है, A B equal to D E है and A B parallel D E है, ए बी पैरेलल भी है डी की, डी ई के, एंड बी सी, बी सी जो है ई एफ के इक्वल है, ये बी सी ई एफ के इक्वल है प्लस बी सी पैरेलल भी है एंड ई ए भी इसके पैरेलल है। अब ये सारा वर्टेक्स को ज्वाइन किया गया है। आपको बताना है कि A B E D is a quadrilateral, is a parallelogram, A B E D, A B E D is a parallelogram. आपको बताना है कि ए बी ई डी एक parallellogram है। तो ये तो मतलब बहुत आसान है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है कि इस quadrilateral का ये जो अपोजिट साइड है ये इक्वल भी है एंड पैरेलल भी है, ये इक्वल एंड पैरेलल दिया हुआ है ऑलरेडी ही। तो कोई भी ऐसा quadrilateral जिसका one pair of opposite side equal है एंड पैरेलल है वो quadrilateral होता ही है। तो बस सिंपली इतना लिख देना है कि ए बी ई डी एक parallellogram होगा क्योंकि इसमें ये जो अपोजिट साइड है वो इक्वल है एंड पैरेलल है। नेक्स्ट है quadrilateral B E F C is a parallelogram, B E F C is a parallelogram. तो ये भी उसी तरह हो जाएगा, इसमें ये साइड और ये साइड इक्वल एंड पैरेलल दिया हुआ है। तो एक ऐसा quadrilateral जिसका one pair of opposite side equal है एंड पैरेलल है वो parallellogram होगा ही। तो सिमिलरली ये भी एक parallellogram हो गया। अब आपको बताना है ए डी पैरेलल है सी एफ के, ए डी पैरेलल है, ये देखिए A D and C F को पैरेलल प्रूफ करना है। इसके लिए आपको एक प्रॉपर्टी समझना होगा कि अगर ये लाइन ए, ए बी एक लाइन है जो कि सी डी के पैरेलल है एंड ये एक ई एफ लाइन है जो कि सी डी के पैरेलल है, तो ये दोनों भी आपस में पैरेलल होगा। अगर A B parallel C D है and C D parallel E F है तो A B parallel E F होगा। अगर ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है तो ये इसके पैरेलल हो जाएगा। ये ऐसा ही है कि अगर ए बी के बराबर है एंड बी सी के बराबर है तो ए बराबर बी हो जाएगा इक्वल टू सी हो जाएगा। ये ऐसा ही है, ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है तो ये दोनों भी आपस में पैरेलल हो जाएगा। तो यहाँ पे हम दोनों को, हम सॉरी हम लोगों को ये दोनों को पैरेलल प्रूफ करना है।
A D parallel C F, A D parallel C F बताना है। तो देखिए अभी हमने दो क्वेश्चन जो सॉल्व किया, ये और ये, इसी से तीसरा प्रूफ हो जाएगा। हमने बताया कि ये जो ला-, quadrilateral है ये एक parallellogram है, मतलब ये पैरेलल ये हो गया। एंड सेकेंड हमने प्रूफ करा कि ये जो parallellogram है, सॉरी ये जो quadrilateral है ये भी parallellogram है, इसका मतलब ये पैरेलल ये हो गया। देखिए फर्स्ट quadrilateral से प्रूफ हुआ कि ए डी पैरेलल है बी ई के, ठीक है। एंड ये जो सेकंड quadrilateral है इससे प्रूफ हुआ कि ये जो बी ई है ये पैरेलल है सी एफ के। अब देखिए ए डी पैरेलल है बी ई के और बी ई पैरेलल है सी एफ के, तो ये पैरेलल हो जाएगा सी एफ, ये तीनों आपस में पैरेलल हो जाएगा। क्वेश्चन में क्या बताना है, क्वेश्चन में A D parallel C F, A D parallel C F यहाँ से हो गया। नेक्स्ट है ए डी इक्वल भी है सी एफ के, तो यहाँ भी सिमिलरली उसी तरह हो जाएगा कि अगर ये जो parallellogram है, सॉरी ये जो quadrilateral है ये अगर parallellogram है तो इसमें ए डी इक्वल हो जाएगा बी ई के। ये parallellogram अगर है तो ये दोनों आपस में इक्वल होगा ही ना साइड, parallellogram का अपोजिट साइड इक्वल होता है। एंड ये जो parallellogram है, ये जो parallellogram है इसमें ये दोनों साइड भी पैरेलल एंड इक्वल हो जाएगा, तो इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा B E parallel and equal हो जाएगा ई एफ के, तो इससे ये दोनों भी आपस में इक्वल हो जाएगा, A D equal to E F हो जाएगा। यही यहाँ पे बताना था, सी एफ सॉरी, अ, ये सी एफ इसको बताना है, थोड़ा सा गलती हो गया। ये देखिए ये parallellogram है तो ये साइड इसके साइड के पैरेलल हो जाएगा एंड इक्वल हो जाएगा, तो ये ए डी इक्वल हो जाएगा बी ई के, एंड ये भी एक parallellogram है तो इसमें ये साइड इसके पैरेलल हो जाएगा एंड इक्वल हो जाएगा, तो ये बी ई इक्वल हो जाएगा सी एफ के, सी एफ के इक्वल हो जाएगा, तो ये दोनों भी आपस में इक्वल हो जाएगा, A D equal to C F. यही यहाँ पे बताना है, A D equal to C F. तो इससे और इससे ये वाला थर्ड पॉइंट प्रूफ हो जाता है। नेक्स्ट है quadrilateral A C F D, A C F D, इसको एक parallellogram प्रूफ करना है। तो ये भी बिल्कुल उसी तरह हो जाएगा, ये इसके पैरेलल और इक्वल है, ए डी पैरेलल है एंड इक्वल है बी ई के, एंड इस parallellogram में जो अभी प्रूफ किया था हमने इसमें था बी ई पैरेलल है एंड इक्वल है सी एफ के, ठीक है। तो ये जो A D and C F आपस में A D and C F parallel and equal हो गया है, जो थर्ड पॉइंट है, तो थर्ड पॉइंट से फोर्थ पॉइंट प्रूफ हो जाएगा। ये देखिए इससे हमने प्रूफ किया कि ए डी जो है पैरेलल है एंड इक्वल है सी एफ के, तो ये जो parallellogram बना ये जो आपका parallellogram है इसमें A D and C F आपस में पैरेलल भी है एंड इक्वल भी है। तो जिस तरह से ये दोनों प्रूफ किया था कि एक ऐसा quadrilateral जिसमें अपोजिट साइड इक्वल भी है एंड पैरेलल भी है वो एक parallellogram होगा, उसी तरह से ये एक parallellogram हो गया। एंड इसमें आपको बताना है कि ए सी और डी एफ इक्वल है, ये A C and D F equal है। तो ये भी parallellogram का ही प्रॉपर्टी है कि किसी भी parallellogram का अपोजिट साइड पैरेलल होता है एंड इक्वल होता है, तो ये भी उसी से हो जाएगा, ये इक्वल है। एक parallellogram का opposite side equal and parallel होता है, तो ये एक parallellogram है ही हमने प्रूफ कर दिया, तो ये जो अपोजिट साइड है ये भी इक्वल एंड पैरेलल होगा। तो यहाँ पे सिर्फ इक्वल ही बताना है, A C equal to D F करना है, तो ये इक्वल हो जाएगा इसी तरह से। अब आपको बताना है कि जो ट्रायंगल ए बी सी है वो कॉन्ग्रुएंट है डी ई एफ के। Triangle A B C, A B C triangle जो है वो कॉन्ग्रुएंट है डी ई एफ के, डी ई एफ इसके कॉन्ग्रुएंट है। तो ये इस तीनों से सॉल्व हो जाएगा, इस तीनों से देखिए ये ए बी सी डी एक, ए बी सी डी एक parallellogram था, तो A B equal to E D हो जाएगा, ए बी इक्वल टू ये ई डी हो जाएगा, ये दोनों आपस में बराबर है, तो A B equal to E D हो जाएगा, ई डी या डी ई कुछ भी लिखिए, ये दोनों आपस में बराबर है ना, तो A B equal to D हो गया क्योंकि एक parallellogram है। नेक्स्ट देखिए ये भी एक parallellogram है, ये देखिए ये भी एक parallellogram है, हमने अभी ही प्रूफ किया। तो इसके अकॉर्डिंग ए सी इक्वल हो जाएगा डी एफ के, सॉरी ये डी एफ के इक्वल हो जाएगा, ये opposite pair of a parallelogram हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ये quadrilateral लीजिए, ये parallellogram लीजिए, ये भी एक parallellogram है, तो इसमें बी सी इक्वल हो जाएगा ई एफ के, बी सी ई एफ के इक्वल हो जाएगा क्योंकि opposite side of a parallelogram है। तो अब देखिए ये दोनों ट्रायंगल में देखिए इस साइड के बराबर ये साइड है, ये साइड के बराबर ये साइड है एंड ये साइड के बराबर ये साइड है, तो साइड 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 से ये कॉन्ग्रुएंट हो गया दोनों, वही यहाँ पे प्रूफ करना था। क्वेश्चन है A B C D is a trapezium in which A B is parallel C D. A B C D एक trapezium है जिसमें ए बी और सी डी आपस में पैरेलल है and A D equal to B C, A D जो है ये इसके इक्वल है। इसमें आपको बताना है कि angle A equal to angle B and angle C equal to angle D, इसके बराबर इसको प्रूफ करना है एंड इसके बराबर इसको प्रूफ करना है।
देखिए यहाँ पे एक हिंट दिया हुआ है कि ए बी लाइन को आप प्रोड्यूस कीजिए आगे एंड ए डी के पैरेलल सी ई को ड्रॉ कीजिए। देखिए इसको आगे प्रोड्यूस किया है एंड ये दोनों आपस में पैरेलल ड्रॉ किया है। तो ये देखिए ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है, मतलब कि ये parallellogram हो गया। इसका मतलब ये पूरा साइड ये पूरे साइड के इक्वल हो जाएगा। इस parallellogram में देखिए ये पूरे साइड इसके इक्वल हो जाएगा और ये इसके इक्वल हो गया एंड ये इसके इक्वल पहले से दिया हुआ है, इसका मतलब ये साइड इसके इक्वल हो गया, ये साइड ये साइड आपस में इक्वल हो गया। तो मान लीजिए कि ये अगर एंगल एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगा, आइसोस्केलस ट्रायंगल हो गया ये, तो ये भी एक्स ये भी एक्स हो जाएगा। एंड ये और ये देखिए ये पैरेलल लाइन है और ये एक ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये और ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर हो जाएगा, इसका मतलब ये भी एक्स हो गया, ये ये एंड, एंड ये तीनों एक्स हो गया। एंड देखिए हम लोग जानते हैं कि parallellogram का अपोजिट एंगल इक्वल होता है, मतलब ये जो एंगल है, ये जो parallellogram है इसमें ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा, तो ये एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगा। तो ये देखिए ये एंगल और ये एंगल दोनों एक्स हो गया, तो ये प्रूफ हो गया angle C equal to angle D. तो सेकेंड क्वेश्चन हमने प्रूफ कर दिया कि ये एंगल और ये एंगल इक्वल है। नेक्स्ट हम लोगों को प्रूफ करना है कि ये दोनों भी आपस में इक्वल है, जो कि फर्स्ट क्वेश्चन है। तो इसको देखिए एंगल बी कितना होगा, ये एक लीनियर एंगल है तो एंगल बी इक्वल टू हो जाएगा one eighty minus one eighty degree minus X. ये पूरा एंगल वन एटी है, लीनियर है, और ये वाला एक्स है तो ये वाला एंगल हो जाएगा one eighty minus X, angle B equal to one eighty minus X हो जाएगा। एंड ये एक parallellogram है, ये ट्रांसवर्स है, ये parallellogram है, ये ट्रांसवर्स है, तो एंगल वन और एंगल टू का सम वन एटी होता है। तो उसी तरह यहाँ पे देखिए ये और ये पैरेलल है और ये एक ट्रांसवर्स है, तो ये एंगल और ये एंगल का सम भी वन एटी होगा। एंड ये वाला एक्स है, हमने अभी प्रूफ किया, ये एक्स, ये भी एक्स और ये भी एक्स है, तो यहाँ पे ये दोनों का सम अगर वन एटी है तो angle one A plus angle D equal to one eighty degree हो जाएगा। एंड एंगल डी एक्स है तो angle A plus X equal to one eighty degree हो गया। तो देखिए एंगल ए इक्वल टू हो जाएगा one eighty degree minus X. तो यहाँ पे देखिए एंगल बी इक्वल टू भी है one eighty degree minus X and angle A equal to भी one eighty degree minus X, मतलब ये दोनों एंगल बराबर हो गया। देखिए एंगल बी इक्वल टू आया है one eighty degree minus X and angle A equal to भी आया है one eighty degree minus X, तो ये भी one eighty degree minus X and ये भी one eighty degree minus X, तो ये दोनों भी आपस में इक्वल हो गया। तो ये दोनों क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट पार्ट है ट्रायंगल ए बी सी।
ए बी सी ये जो ट्रिएंगल बना है and B A D, B A D ये जो ट्रिएंगल है, इसको दूसरे कलर से ड्रॉ करते हैं। एंगल बी ए डी कॉन्ग्रुएंट है, ये दोनों ट्रिएंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है, तो ये भी इजीली हो जाएगा। ये साइड और ये साइड क्वेश्चन में ही इक्वल दिया हुआ है। ये दोनों ट्रिएंगल में देखिए ये साइड ये साइड इक्वल है और ये कॉमन साइड हो गया और ये एंगल दोनों में इक्वल है। ए बी सी ट्रिएंगल में, ये ट्रिएंगल में ये साइड इक्वल है, ये एंगल इक्वल है एंड ये ट्रिएंगल में ये वाला एंगल इक्वल है, तो और ये साइड कॉमन है, ये साइड इक्वल है, मतलब साइड एंगल साइड से ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। अब बताना है diagonal A C equal to diagonal B D, diagonal A C equal to diagonal B D, तो ये तो इसी से हो जाएगा by C P C T, corresponding part of congruent triangle. यहाँ देखिए A C equal to B D हो जाएगा। ये दोनों ट्रिएंगल को जब आपने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर ही दिया तो ये साइड इसके इक्वल होगा ना, यही तो डायगोनल है, तो डायगोनल इक्वल हो गया, diagonal A C equal to diagonal B D. तो ये सारा क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मिड पॉइंट थ्योरम एंड इससे रिलेटेड एनसीईआरटी का ये सारा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एग्जाम्पलर भी एंड एक्सरसाइज वाला भी।
इस चैप्टर का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिया गया telegram channel पर मिल जाएगा। आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.